नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar के नियोजित शिक्षकों को लेकर के नीतीश सरकार एक बड़ी खुशखबरी देने की तैयारी में है। दरअसल नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने की जो दीर्घ लंबित मांग है, उस मांग पर आज एक बड़ा फैसला नीतीश सरकार ले सकती है और नए वर्ष के पूर्व नियोजित शिक्षकों के लिए यह एक बड़ी खुशखबरी आज bihar Cabinet से निकलकर आने की संभावना है। दरअसल आज Nitish Cabinet की बैठक हो रही है, तो Bihar Cabinet की इस बैठक में जो कई अहम एजेंडों पर आज मुहर लगने की संभावना है, उसमें एक सबसे अहम मुद्दा bihar के पौने चार लाख नियोजित शिक्षकों के राज्यकर्मी का दर्जा देने के मुद्दे से जुड़ा हुआ है। दरअसल bihar में अब तक जो पिछले कुछ वर्षों से लगातार बहालियां हुई हैं शिक्षक में, वो तमाम बहालियां नियोजित शिक्षकों के रूप में हुई है। अब तक bihar में मौजूदा समय में करीब करीब पौने चार लाख ऐसे शिक्षक हैं जो नियोजित शिक्षक हैं और पिछले दिनों राज्य सरकार ने राज्य कर्मी का दर्जा देने की इन शिक्षकों के लिए एक अलग-अलग किस्म के मापदंड तय किए थे और उसमें बीपीएससी से जो शिक्षक परीक्षा पास कर करके और उसके बाद उसमें चयन प्रक्रिया में आते हैं, उनकी बहाली हुई, उन सबको राज्यकर्मी का दर्जा देने की बात कही गई। तो ऐसे में बीपीएससी ने करीब एक लाख बीस हजार से ज़्यादा शिक्षकों की पहले चरण की बहाली भी ले चुकी है, उनकी पोस्टिंग भी मिल चुकी है, शिक्षकों को वेतन मिलना भी शुरू हो चुका है। और इसी के अतिरिक्त दो एक लाख बीस हजार से ज़्यादा अन्य जो शिक्षक हैं उनकी बहाली के लिए दूसरे चरण की प्रक्रिया चल रही है। लेकिन इन सब के बीच अब तक जो करीब पौने चार लाख नियोजित शिक्षक हैं उनका भविष्य क्या होगा, उनको नियोजित शिक्षक का दर्जा मिलेगा जो है, उनके नियोजित शिक्षक का दर्जा राज्यकर्मी में कब बदलेगा, इसे लेकर के असमंजस की स्थिति बरकरार थी। राज्य सरकार ने पहले स्पष्ट कर दिया था कि तमाम जो शिक्षक हैं वो बीपीएससी के अगर माध्यम से आते हैं तो उन्हें राज्य कर्मी का दर्जा मिलेगा। लेकिन अब जो एक बड़ी खबर सामने आई है उसके अनुसार Nitish Cabinet में एक बड़े लोक लुभावन फैसले के तहत नियोजित शिक्षकों को लेकर के आज एक बड़ा फैसला होगा और इसमें उन्हें राज्य कर्मी का दर्जा देने के लिए कुछ मापदंड तय किए जा सकते हैं। और इसे आज जब कैबिनेट की बैठक खत्म होगी तो उसके बाद इसमें तय किया हो जाएगा कि राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए नियोजित शिक्षकों को किन-किन मापदंडों से गुजरना पड़ेगा और उनके लिए ये जो उनके नियोजित शिक्षक से राज्यकर्मी का दर्जा पाने की जो एक उनकी मांग है, इस मांग को लेकर के नीतीश सरकार क्या अहम फैसला लेती है। दरअसल अगर इस मुद्दे की हम बात करें तो पहले भी पूरे bihar में नियोजित शिक्षकों के द्वारा राज्य सरकार से अपनी इस मांग को लेकर के अलग-अलग समय में अलग-अलग किस्म के आंदोलन और प्रदर्शन भी हुए हैं। राज्य सरकार से इस मुद्दे पर कई दौर की अलग-अलग उनके जो प्रतिनिधि हैं उनकी उन्होंने बात किया है, पत्र भी लिखा है और लेकिन इन सब के बीच अब तक उनके राज्यकर्मी का दर्जा देने की मांग अधर में लटकी हुई थी। लेकिन माना जा रहा है कि आगामी लोकसभा चुनावों के पहले नीतीश सरकार एक बड़े चाल के तहत अब नियोजित शिक्षकों के लिए राज्यकर्मी का दर्जा देने की मांग को स्वीकार कर सकती है और ये स्वीकृति Nitish Cabinet की बैठक में मिलने की संभावना है। साथ ही साथ संभव है कि Nitish Cabinet की बैठक में जिन कर्मियों को राज्यकर्मी का दर्जा दिए जाने की मांग हो, की स्वीकृति होगी, उसमें उनके लिए कुछ ऐसे मापदंड तय किए जा सकते हैं जिन मापदंडों के हिसाब से उनको कुछ अर्हताएं पास करनी होगी और उसके बाद वे राज्यकर्मी का दर्जा हासिल कर सकते हैं। तो आज की Nitish Cabinet की बैठक में नियोजित शिक्षकों के लिए क्या खुशखबरी निकलकर सामने आती है, हम आपको और विस्तार से अपडेट्स बताएंगे। आप हमारे साथ बने रहे News4Nation पे।